हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रिय चैनल अपना संसार में। मैं हूं आपकी दोस्त नेहा सिंह। हम महिलाओं को शौक़ होता है घर सजाने का, और घर सजाने में सबसे ज़्यादा उपयोगी होते हैं हमारे खूबसूरत से प्लांट। तो चलिए आज की वीडियो जो है इसी पे है। आज हम लेकर के आए हैं एक बहुत ही सरल तरीके से fertilizer बनाने का, या फिर कहें पेस्टिसाइड बनाने का। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बताते हैं आपको कि अगर हमारे प्लांट में मिलीबग लग गया हो, फंगस लग गई हो, या जो ब्लैक ब्लैक से मिलीबग होते हैं वो लग गए हों, चींटियाँ आती हों, या आपके कोई भी कीट पतंगे हों जो आपके प्लांट को नुकसान पहुंचा रहे हों, तो उन्हें कैसे बचाया जाए। बहुत ही सरल तरीका है और बिल्कुल फ्री का है। तो चलिए देखिए, ये देखिए क्या है, नीम की पत्तियाँ। जी हाँ, आज मैं नीम की पत्तियों से ही बनाऊंगी ये fertilizer. बिल्कुल ज़ीरो कॉस्ट है। फटाफट किसी भी प्लांट पास के पेड़ पे लगा हो, थोड़ी सी पत्ती तोड़ लीजिए, लाइए उसको, पानी ले लीजिए एक डेढ़ लीटर दो लीटर, और रख दीजिए धीमी धीमी आंच पे इसको पकने के लिए। थोड़ी देर पकेगा, जो नीम की पत्तियां अपना अर्क छोड़ देंगी पानी में। हमने पानी को ठंडा कर लिया है और ठंडा करके मैंने पानी को देखा आपने पलट लिया है बॉटल में। हमारा बढ़िया सा स्प्रे तैयार है। इस स्प्रे से लगभग दो से तीन घंटे के बाद आप देखेंगे कितनी भी चींटियां हों सारी चींटियां भाग जाएंगी, दीमक हो दीमक भी मर जाएंगी। और अगर मिलीबग लगी हो तो वो स्प्रे कर दीजिए, मिलीबग भी थोड़ी देर बाद मर जाएंगी, क्योंकि नीम का ऑयल हम लोग इस्तेमाल करते हैं इन सब सॉल्यूशन के लिए। लेकिन सबसे बढ़िया है आपका ये नीम की पत्ती वाला जुगाड़। तो मेरा ये जुगाड़ आप लोगों को कैसा लगा, अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और हमसे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि है ना ये फ्री का जुगाड़ और बढ़िया सा प्लांट इससे रहेंगे हेल्दी। थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए इसका पानी जो है, और आप देखिए थोड़े दिन बाद आपके प्लांट की जो ग्रोथ है बहुत अच्छी हो जाएगी, आपका प्लांट बहुत हेल्दी होगा। मैं तो ये यूज़ करती हूँ, इसलिए आप लोगों के साथ शेयर करना तो बनता था। और उसके बाद में ये बची हुई जो पत्तियाँ हैं, अब इनका क्या किया जाए, तो चलिए मैं बताती हूँ। मैं इसको यूज़ करूँगी खाद के रूप में। आप किसी भी प्लांट में, प्लांटर में प्लांट को थोड़ा सा छोड़ करके साइड साइड में पत्तियों को रख दीजिए। ये थोड़े दिन बाद खाद, मैं देखिए मैंने यहाँ पे बनाया हुआ है। तो बस, या फिर आपके पास कोई प्लांटर खाली हो, मिट्टी हो, तो मिट्टी के नीचे इस पत्तियों को डाल दीजिए, थोड़े दिन में खाद बढ़िया ओके हो जाएगी। आप प्लांट लगा दीजिए, बहुत ही हेल्दी प्लांट आपका तैयार होगा। तो ये बहुत ही सरल तरीके से बनने वाला जुगाड़ है, ज़रूर।